तो हेलो गाइस, कैसा आप सभी लोग, स्वागत है एक और न्यू गेम प्ले में। और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं लास्ट रूल सर्वाइवल। तो गाइस जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारा चल रहा है ग्लोबल रैंक सर्वर, और देख लो अभी लास्ट का रेड का टाइम शुरू होने ही वाला है। तो हमारे पास में आप लोग लूट देख सकते हो, सारे लार्ज स्टोरेज की लूट एक बार मैं मतलब रेड टाइम से पहले दिखा रहा हूँ, मतलब रेड करने से पहले आप सभी को दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद में हम लोग रेड करेंगे तो फिर अलग से और लूट आ जाएगी, लेकिन ये लूट तो हमने मतलब अपनी मेहनत से इकट्ठी की है। तो गाइस इस सर्वर में हमने टोटल मतलब छः टूरेट बनाए हैं, और मैं बता दूं आप सभी को कि हमारा जो टॉप फ्लोर है बेस का, उसके ऊपर दो टूरेट लगे हुए हैं, और इसी के साथ साथ चार टूरेट नीचे लगे हुए हैं चार कोनों पर, ठीक है। तो रेड होना तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, और साथ ही साथ जितने भी जनरेटर है वो सारे के सारे हमने ऑन कर रखे हैं, ठीक है। मतलब इन सभी में इतना फ्यूल डाल रखा है कि ये बारह घंटे लगातार चलेंगे, तो कोई भी बंदा हमारे बेस पे रेड नहीं कर सकता है। फ्रिज मैंने बता दिए, तीन तीन फ्रिज हमारे फुल है, पाँच थे टोटल वैसे फुल, लेकिन उनमें बैंडेज भरी हुई थी, तो बैंडेज वाले मैंने तोड़ दिया और बैंडेज डिस्पॉन कर दी। अब अपने पास मेडकिट और सिरिंज है, ठीक है, और एक में फूड भरा हुआ है। इधर की साइड में एक और जनरेटर है, ये जनरेटर इसलिए लगा रखा है, इससे हमारी जो डीप रिफाइनर है वो चल जाती है, ठीक है। मतलब डीप रिफाइनर में फ्यूल नहीं डालना पड़ता। ऐसे क्या है कि मतलब डीप रिफाइनर ज़्यादा फ्यूल खाती है और जनरेटर से चलाते हैं तो कम फ्यूल खाती है। तो गाइस देख लो आप लोग कि हमारा जो बेस है वो अंदर से पूरा टाइटेनियम से अपग्रेड है, और साथ ही साथ हर वाल हर डोर की हेल्थ डबल कर रखी है हमने। तो मतलब कि बंदे अगर कोई रेड करेंगे भी ना तो उन्हें दबा के बॉम्ब लगाने पड़ेंगे गाइस, और मुझे नहीं लग रहा कि ये बेस हमारा रेड हो पाएगा। चलो अभी आप लोग लार्ज स्टोरेज में देख लो लूट जो जो हमने की है। एमओ मैंने थोड़ी बहुत बना के रखी है, पूरा लार्ज स्टोरेज फुल कर दिया था गाइस, लेकिन वो एक लार्ज स्टोरेज जो कैनन का भरा हुआ था ना वो सारा हमने बेस में लगाया है, मतलब पूरी कैनन राइफल सारी लगा दी बेस में। तो उनमें एमओ डाली ना हमने, तो डेढ़ डेढ़ लार्ज स्टोरेज एमओ का था वो पूरा खाली हो गया। मतलब एक कैनन में हमने लगभग तीन सौ तीन सौ चार सौ चार सौ एमओ भरी है। तो गाइस अभी रेड टाइम से पहले मैंने पूरी तैयारी कर दी है, ठीक है। कैनन वैनन ये सब कुछ लग चुकी है और बॉम्ब भी मैंने बना के रख दी है, ठीक है। अब बाकी एक्सप्लोसिव इतना सारा जो बचा हुआ है वो मैंने बचा के रख दिया है, जीपी भी बचा के रख दिया है थोड़ा बहुत, मतलब एक लार्ज स्टोरेज ही फुल है। और जो राइफल और कैनन थोड़ी बहुत पड़ी हुई आपको दिखाई दे रही है लार्ज स्टोरेज में, वो इसलिए रखी है, मान लो कि हमारे बेस पे अगर रेड होती है और कुछ कैनन या राइफल टूट जाती है तो हम नई लगा देंगे तुरंत, ठीक है। एक्स्ट्रा भी मतलब रख रखी है हमने। गाइस अभी ये वाला बॉक्स देख लो आप लोग, मैं अंदर जाके दिखाता हूँ। नो यूज़ का जो ये बॉक्स है इसमें मैंने फ्यूल भर रखा है पूरा का पूरा। तो हमने इतना फ्यूल किया है ताकि हम लोग लगातार जनरेटर चला पाए चौबीस घंटे के लिए। तो लगातार हम लोग जनरेटर चला सकते हैं गाइस, इतना फ्यूल है अपने पास में। और इसमें मैंने बॉम्ब बना के रख दिया गाइस, इसमें अपनी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लूट है, मतलब बॉम्ब है और पॉइंट है, ठीक है। ज़्यादा बॉम्ब मैंने नहीं बनाया गाइस, अभी रख रखे हैं, मतलब मैंने एक्सप्लोसिव रख दिया ना तो बाद में और बना लेंगे। इतने बॉम्ब से यार तीन चार बेस तो रेड हो जाएंगे, मेरा अंदाज़ा तो है ये।
इस बॉक्स में आप लोग देख सकते हो इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स है और साथ ही साथ चेचिस है और ये मतलब जो एनर्जी माइन होती है उससे वो क्या मिलता है यार, उसका नाम तो भूल गया मैं, लेकिन इसी की मदद से हमने अपने बेस की डबल हेल्थ की है। ठीक है गाइस, ये करना बहुत ज़रूरी रहता है। अब मैं आपको कैबिनेट दिखा देता हूँ। अगर कोई बंदा देखे ना तो एक बार तो ये बोले भाई अगर सोशल सर्वर होता तो बोलता कि एडमिन अब्यूज़ हुआ है भाई दबा के। इतनी सारी अपने पास में टाइटेनियम पड़ी हुई है तैयार, देख लो मैंने कैबिनेट में भर दी है पूरी की पूरी और स्टील भी भर दी है पूरी की पूरी। और बेस को पूरा मतलब आप लोग देख लो कितना ज़्यादा अपग्रेड किया है हमने स्टील और टाइटेनियम से। तो गाइस रेड टाइम से पहले सारी तैयारी कर दी है मैंने और सारी लूट भी सेटअप कर दी है। ठीक है, अब मतलब मैंने स्टील और जो टाइटेनियम थी वो पूरी की पूरी भर दी है कैबिनेट में, क्योंकि यार बॉक्स फुल पड़े थे तो उनको भी खाली करना ज़रूरी था। और टाइटेनियम और जो स्टील थी वो लास्ट में जाती तो अपनी कैबिनेट में ही, तो इसलिए मैंने उसमें डाल दी है पूरी। ये एक और से वेपन स्टोरेज है, इसमें भी हमने काफ़ी सारी ए आर गन रख रखी है। गाइस इस बार हमने है ना मतलब जो ये स्नाइपर होती है ना, स्नाइपर गन, ये हमने कोई लगभग 10-15 से ज़्यादा है ना डिस कर दी, मतलब बहुत ही ज़्यादा आई थी अपने पास में, तो सारी की सारी डिस कर दी, थोड़ी बहुत रख ली है। जैसे कि समझ लो बेस पर अगर कैंप होता है बाई चांस, तो उस टाइम पे यार मतलब गाइस स्नाइपर भी काम आती है, आप लोग समझ सकते हो। जैसे बेस के चारों तरफ टावर बन जाते हैं तो उसके बाद में स्नाइपर भी काम में लेनी पड़ जाती है। तो गाइस कुछ देर बाद में रेड टाइम शुरू हुआ और हम लोग आ चुके हैं अभी बेस पे रेड करने के लिए। ये एक लीजन का बेस है जिस पे हम लोग रेड करने वाले हैं। तो यहाँ पे आके हमने अपना एक छोटा सा बेस बनाया, उसको पूरा आयरन से अपग्रेड किया। यहाँ पे एक कैनन भी हमने एक्स्ट्रा से लगाई है, उसमें एमओ भी भर दी है ताकि कोई भी बंदा अपने बेस को तोड़ ना पाए, मतलब थोड़ी मुश्किल आए तोड़ने में। अब जो भी अगर इसको तोड़ेगा वो बजूका चला के ही तोड़ सकता है। ठीक है, पास में आने पर तो कैनन चल जाएगी। गाइस पूरी तैयारी की है हमने अपने टावर को बचाने की। तो मैंने पहले आपको इस सर्वर में बताया था वीडियो में कि यहाँ पे है ना दो तीन टीम है, अगर उनको हमने हरा दिया तो फिर उसके बाद सर्वर अपने हाथ में आ जाएगा पूरी तरह से। तो पहला तो ये बेस है गाइस, इसको अगर हमने रेड कर दिया तो समझ लेना कि मतलब 25 से 40 परसेंट सर्वर अपने हाथ में आ जाएगा। उसके बाद में दूसरी टीम का बेस रेड करेंगे तो लगभग 70-80 परसेंट सर्वर अपने हाथ में आ जाएगा। और फिर दो चार बेस और थोड़े मतलब छोटे बड़े हैं उनको रेड करते सौ परसेंट अपने हाथ में, फिर तो छोटे मोटे बेस बचेंगे बिल्कुल, उनको तो रेड करते रहेंगे हम लोग। ठीक है, तो सारी बात मैंने आप सभी को बता दी है गाइस। अब बस ज़रूरत है इस बेस को रेड करने की। अभी इस बेस के सारे बंदे ऑफलाइन है, हमने ऑफलाइन का ही टाइम देखा है गाइस, क्योंकि ज़्यादा प्रो प्लेयर भी नहीं बनना चाहिए। तो ये लोग अभी ऑफलाइन थे तो इसलिए हमने सोचा कि चलो यार अभी मौका अच्छा है, अभी रेड करते हैं। अब गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई ऑनलाइन रेड करते हैं ऑफलाइन क्यों किए, तो उसकी एक वजह है यार गाइस, अपने पास में सिर्फ सी फोर तक की रेसिपी है, साइक्लोनाइट की नहीं है। और ये बेस है ना टाइटेनियम सब ग्रेड है, तो सी फोर से टाइटेनियम का बेस रेड करेंगे, ठीक है, तो उसमें टाइम लगता है यार गाइस। और साथ ही साथ इन्होंने कैनन वैनन ये सब कुछ भी लगा रखी है, आप सभी को पता है, क्योंकि अब कैनन यूँ ही मिल जाती है यार फ्री में रूम में, तो हर बंदा लगा देता है, हर चीज़ फ्री में मिल रही है तो, तो इसलिए क्या है कि मतलब यार ऑफलाइन टाइम में थोड़ा मतलब आसानी से रेड हो सकती थी ना, तो ऑनलाइन रेड थोड़ा मुश्किल हो जाता फिर।
तो अभी मैंने आपको पूरा बाहर से बेस दिखा दिया है गाइस, काफ़ी बड़ा बेस है और पूरा का पूरा रेड करना है। एक टीसी वाला बेस नहीं है, देखने से पता चल रहा है दो या तीन टीसी होगी यार इसमें, और दो या तीन टीसी तोड़ने में भैया बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाएंगे हमारे। चलो यार गाइस जो भी है देखते हैं, कोशिश करते हैं इस बेस को रेड करने की। वैसे अंदर से पूरा टाइटेनियम से निकलेगा, ये ऊपर की साइड में हमें दिखाई दे रहा है, जो इसका टॉप फ्लोर है वो भी टाइटेनियम से अपग्रेड है, इसलिए हमें पता है कि टाइटेनियम से अपग्रेड तो है बेस। और डबल हेल्थ भी निकल सकती है क्योंकि ये टीम भी कोई मतलब हमारे जैसी ही मान लो यार गाइस, हमने इतना दिमाग लगाया है अपने बेस को बचाने के लिए, तो ये लोग भी दिमाग लगाए होंगे और डबल हेल्थ भी किए होंगे, मेरा अंदाज़ा कहता है। अभी तक पता नहीं है क्योंकि अंदर जाके तो हम लोग बेस में देखे नहीं है। रेड जब हम लोग करेंगे तब अंदर जाके पता चलेगा कि यार डबल हेल्थ है या नहीं है। यहाँ पे दो बेस और बने हुए हैं गाइस, उनको भी बाद में रेड करना है हमें, लेकिन पहले बड़े बेस का नंबर लेंगे, उसके बाद में छोटे बेस रेड करेंगे। तो पहले बाहर की जो वाल है वो पूरी स्टोन से अपग्रेड है, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद में अंदर की जो वाल है वो है आयरन से अपग्रेड, और उसके बाद में अंदर है जाके बेस, ठीक है। इस तरह से मतलब हमें लग रहा है कि तीन टीसी का बेस है ये। अब चौथी निकल जाए तो पता नहीं है, लेकिन अंदाजा ये कहता है कि तीन टीसी है इसमें। ओके तो गाइस अभी बाहर की जो स्टोन की वाल है वो तो टूट चुकी है, आप लोग देख सकते हो। और अब हम लोग जाने वाले हैं इधर की साइड में। हम लोग सोच रहे हैं कि यहाँ से रेड करते हैं गाइस। और वैसे तो मेरे पास में भी देख लो बज्जूका वज्जूका सब कुछ मैं रख के लेकर आया हूँ। जैसे कोई बंदा दिखाई देगा तो गन से पहले मैं बज्जूका ही चला दूंगा, ठीक है। वैसे गन भी चला सकता हूँ यार, इतना भी बड़ा मैं वो नहीं हूँ यार, मतलब बंदे किल कर सकता हूँ, इतनी भी दिक्कत नहीं है। वैसे यहाँ पे लेक काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, लेकिन यार रेड तो करनी है गाइस, तो इसीलिए रुका रहना पड़ेगा यहाँ पे हमें। अब गाइस यहाँ पे ऐसे रेड हमारे टीममेट ने स्टार्ट की, तो मतलब मुझे लगा कि चलो ठीक है यार यहाँ से रेड होगी तो नीचे की नीचे मतलब आराम से रेड करते हुए चले जाएंगे। लेकिन बाद में मतलब एसके ने बोला कि यहाँ से अगर रेड करेंगे तो अपने बॉम्ब काफ़ी ज़्यादा लग जाएंगे, और यहाँ से मुझे नहीं लग रहा कि टीसी मिल जाएगी। तो इसलिए उसके बाद मैंने एसके को यही बोला कि भाई फिर उसके बाद जहाँ से टीसी मिले वहीं से रेड करो, क्योंकि ज़्यादा बॉम्ब लगाने से फ़ायदा नहीं है। जितने बॉम्ब मैंने बनाए हैं उसमें तीन चार बेस कम से कम रेड होने चाहिए बड़े बड़े। वैसे ये बात सही है यार गाइस, अगर यहाँ पे देख लो हम लोग रेड करते हुए अंदर जाएंगे ना तो ज़्यादा ही बॉम्ब लगेंगे यार गाइस। तो उसके बाद में इन लोगों ने अपनी जगह चेंज की और हमारे पास में हेडमेट ख़त्म हो गए थे, तो उसके बाद में मतलब जो ये टावर वाला बेस है यहाँ पे एक्स्ट्रा रख रखे थे हमने हेडमेट, तो मैं अभी लेकर जा रहा हूँ हेडमेट, ठीक है। उसके बाद में हम लोग अब दूसरी जगह से रेड करेंगे, ऊपर जाके और ऊपर से रेड करेंगे, मतलब टॉप फ्लोर से नहीं। अभी मैं दिखाता हूँ आप सभी को। यार यहाँ पे थोड़ा मतलब नेट इशू हुआ है मेरा, या फिर थोड़ा मतलब ग्लिच विलिच कुछ ना कुछ तो हुआ है, मतलब मेरा जो कैरेक्टर है वो आगे पीछे हुआ। यार ये लोग सभी के सभी गाइस ऊपर चले कैसे गए, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा यार। इनके पास में ग्लाइडर तो है नहीं, फिर उसके बाद ये इतनी ऊंचाई पे कैसे गए।
कोई रास्ता भी नहीं है यार, इनको रास्ता कहाँ से मिला गाइस? ओके तो यार गाइस अभी मैंने मतलब पूछा है हमारे टीममेट से कि भाई यार मुझे तो हेडमेट लेने के लिए भेज दिया और पीछे से तुम लोग कहाँ पे चले गए ऊपर यार, रास्ता बताओ कि रास्ता कहाँ से है। तो अभी हमारे टीममेट ने रास्ता बताया और कार्लो भाई आ रहे हैं कि पीजी भाई मैं आपको रास्ता बताता हूँ। तो चलो यार अभी वो रास्ता बताएंगे, यहाँ से उड़ के और उधर की साइड में जाना है यार मुझे। अब मैं कैसे जाऊँ यार गाइस, ये तो दिक्कत है यार गाइस। देख लो कार्लो भाई ये बोल रहे हैं कि इसके ऊपर आना है। चलो यार आ तो गया, वैसे काफ़ी टाइम लगा था मुझे, लेकिन मैं मतलब शॉर्ट कट करके आपको डायरेक्ट दिखा रहा हूँ, नहीं तो वीडियो कुछ ज़्यादा लंबा हो जाता। मुझे कोई पाँच बार तो प्रैक्टिस करनी पड़ी थी यहाँ पे, पाँच नहीं और भी छः सात बार। तो इधर की साइड से अभी हमारे टीममेट ड्रिल कर रहे हैं बेस को, और यहाँ से मुझे लग रहा है कि इधर की साइड से यार स्टील से अपग्रेड है। नहीं यार ये तो गाइस पूरा ही अपग्रेड है बेस तो यार। वैसे मतलब इतनी स्टील इन्होंने की ना, ये इनकी मेहनत की मानो या मत मानो, क्योंकि यार इनका जो बेस है वो बोट बेस के पास में है, आप लोग देख लो। तो वहीं से इन्होंने इतनी स्टील कर ली यार, और आसानी से इनके पास में स्टील आ गई। हमने जो स्टील की है वो यार पूरी तरह से मतलब फार्मिंग कर करके और मतलब आइटम डिस्क कर करके की है। हमने एक बार भी बॉट बेस नहीं लूटा यार गाइस। और हम लोग एक बार आए भी थे बॉट बेस लूटने, मतलब हमारे टीममेट, तो वो लूटेड ही मिला, क्योंकि यार इनका बेस इधर की साइड में ही है, तो ये हमेशा मतलब लूटेड ही रखते हैं। लेकिन एक बात ये रहती है गाइस कि मतलब जहाँ पे जिस टीम का बेस बन जाता है ना, उस जगह पे उसी टीम का राज रहता है। जैसे एयरपोर्ट पे हमारे ही राज था आधे सर्वर के बाद में, तो उससे पहले तो फिर भी नहीं था, लेकिन आधे सर्वर के बाद में हमारा राज आ चुका था पूरी तरह से। कोई बंदा टैंक भी नहीं फोड़ पा रहा था वहाँ पे, क्योंकि हम लोग पहुँच जाते थे। तो वैसे ही इनका राज है यार इधर की साइड में गाइस। तो काफ़ी ज़्यादा बेस रेड हुआ यार गाइस, और मैं बता दूं आप सभी को इस बेस की लूट भी गिर चुकी है यार गाइस, मतलब पूरी तो नहीं गिरी लेकिन थोड़ी बहुत गिरी है, तो मैं ये लूट तो ले लेता हूँ। जैसे कि हमें आयरन बार की ज़रूरत है गाइस, तो हमने ये सोचा था शुरू में कि आयरन बार लेना है हमें, जो भी बेस रेड करेंगे वहाँ से, और स्टील लेनी है, टाइटेनियम लेनी है, और बाकी और जितनी भी जैसे काम काम की लूट है, जैसे बॉम्ब हुआ है, जीपी हुआ या एक्सप्लोसिव हुआ, ऐसी चीज़ें हमें लेनी है। तो गाइस यार मैं लूट देखने के चक्कर में मतलब लूट पे ध्यान था और मैं बीच में आ गिरा। अब मेरे पास में वुड लेडर तो है लेकिन मैं निकल नहीं सकता हूँ। तो गाइस मुझे लगभग काफ़ी देर हो चुकी थी यहाँ पे फंसे हुए, और मैंने एसके को यही बोला कि जल्दी से जल्दी इस बेस की कैबिनेट ढूंढो, और मतलब फिर उसके बाद में मैं निकल जाऊँगा जब अपनी कैबिनेट लग जाएगी। तो तो यार इनको कैबिनेट मिलने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा था गाइस, एस के ये बोल रहा था, तो इसीलिए एस के को फिर उसके बाद मैंने ये बोला कि पहले मुझे यहाँ से निकालो और उसके बाद में फिर कैबिनेट तोड़ना है, क्योंकि मैं अंदर ही अंदर कितनी देर तक रहूँगा यार गाइस। वैसे हमारे टीममेट भी गिर रहे हैं यार गाइस। ये बेस ही कुछ इस टाइप का बना हुआ है कि थोड़ा मतलब एक तो लेग हो रहा है यहाँ पे, और दूसरी बात अगर हम लोग लूट देखते हुए चल रहे हैं तो फिर उसके बाद गिर जाते हैं बीच में।
ये देख लो मैं पूरी तरह से ऊपर तो आ गया था यार, मैं पूरी कोशिश किया हूँ यहाँ पे निकलने की, लेकिन निकल नहीं सकता हूँ। तो अभी एसके ने ये बोल दिया है कि वो अभी मुझे निकालने यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, मतलब वो बिना लूट के आएगा और मतलब वो फाइल पकड़ के बैठ जाएगा तो मैं ऊपर की साइड में निकल जाऊँगा। लेकिन उससे पहले उसने बोला कि एक बार मैं बॉम्ब लगा के देख लेता हूँ, वहाँ पे मुझे टीसी मिलने के थोड़े चांस लग रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल उसको टीसी तो नहीं मिली और अब वो मुझे निकालने के लिए आ रहा है। काफ़ी सारी लूट गिरी है यार, अभी काफ़ी सारा बेस टूट के गिरा था। तो गाइस एस के आके मुझे यहाँ पे निकाल दिया है और वापस से मतलब उसने अपनी आर्मर, बॉम्ब ये सब कुछ ले लिया है खुद के बैग में। तो अब मैंने बोल दिया है कि अब स्पीड से रेड करो और जल्दी से जल्दी मतलब कैबिनेट ढूंढो यार। वैसे तो बेस को है ना एस के ने काफ़ी ज़्यादा ड्रिल कर दिया है और काफ़ी ज़्यादा अपने बॉम्ब है ना वो ख़त्म भी हो गए हैं। यहाँ पे तो मैं आ सकता हूँ यार क्योंकि मेरे पास में वुड लेडर है यार गाइस। इधर की साइड वैसे भी वुड लेडर लगी हुई है तो निकल भी सकते हैं बाहर की साइड में। वहाँ पे चारों तरफ डोर थे इसीलिए मैं निकल नहीं पाया था। ओके तो गाइस यार पहले तो अब मैं मतलब इतनी देर में ऊपर आया हूँ यार, तो लूट लेता हूँ पहले तो मैं थोड़ी। वैसे मेरे बैग में काफ़ी लूट तो आ चुकी है, लेकिन यार यहाँ से उधर की साइड में कैसे जाए यार, मतलब पूरा बेस ही ऐसा बना हुआ है, मतलब हर तरफ डोर ही डोर लगे हुए हैं। और इस बेस में अगर अंदर की टीसी टूट भी गई तो भी यार एक्स्ट्रा टीसी नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि बाहर की जो टीसी है वो मतलब अंदर के बेस में अटैच हो जाएगी। तो यही दिक्कत है यार। और अभी तक कैबिनेट मिली भी नहीं है इस बेस में, अब मिल जाए तो अच्छी बात है यार। एस के ये बोल रहा है कि कैबिनेट अभी तक नहीं मिली, लेकिन मिल जाएगी जहाँ तक चांस है। तो दोस्तों यहाँ की लूट देखने के बाद में मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कैबिनेट टूट गई है, लेकिन मैंने एसके से पूछा तो उसने बताया कि नहीं अभी तक कैबिनेट मिली भी नहीं है और मैंने बॉम्ब भी नहीं लगाया है। वैसे ये लूट देखकर तो ऐसा लग रहा है यार सच में जैसे कि कैबिनेट में रहती है ऐसी लूट यार। वैसे यहाँ पे आयरन बार भी पड़ा हुआ है, मैं ले लेता हूँ यार गाइस, और एक बार पूरी लूट देखता हूँ क्या क्या है यहाँ पे। देखो अभी तक तो पूरी लाइन चले जा रही है यार गाइस, और हम लोग लूट उठाए जा रहे हैं। ये यहाँ पे जीपी भी आ गया, ओ भाई साहब टाइटेनियम भी आ गई। गाइस यार यहाँ पे अच्छी खासी लूट पड़ी हुई है। ये देख लो सिंपल ऑयल बम भी मुझे दिखाई दिया है। नहीं यार फ्यूल था वो, सिंपल ऑयल बम नहीं थे शायद। चलो यार जो कुछ मिल रहा है मैं जल्दी से उठा लेता हूँ यार, बढ़िया लूट मिली है एकदम। फ्यूल तो मैं इसलिए ले रहा हूँ, क्या है उसकी तो ज़रूरत पड़ेगी गाइस, आप लोग समझ सकते हो। और बाकी ये स्टोन निकाल देता हूँ थोड़ा सा, ये फूड भी निकाल देता हूँ यार। बेरी मतलब कोई काम की नहीं है अभी तो, जब बैग खाली हो तो फिर भी काम की, नहीं तो ऐसे कोई काम की नहीं है। सी फोर दिखाई दिए गाइस मुझे, ये देख लो सी फोर भी ले लेता हूँ, पॉइंट भी लेने पड़ेंगे वैसे तो। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग लूट उठा ही रहे थे और मतलब एस के बोल रहा था कि शायद अब टीसी मिल जाएगी, तो मैंने बोला कि टीसी मिल जाएगी अगर लग रहा है ऐसा तो जल्दी से बॉम्ब लगा दे और टीसी तोड़ दे। तो उसने बोला ठीक है अभी फटाफट से बॉम्ब लगाता हूँ और तोड़ता हूँ टीसी। तो मुझे नहीं पता था गाइस कि मतलब उसको एक वाल तोड़नी है और वो इधर की साइड में तोड़नी है, तो उसने बॉम्ब लगा दिया और देख लो हमारा काम तमाम कर दिया उसने।
चलो यार गाइस अभी दोबारा स्पॉन होना पड़ेगा, ये लूट तो वहीं पे छूट गई, अब दोबारा जाके उठानी पड़ेगी। लेकिन इतना है कि मतलब वाल टूट गई है, कैबिनेट दिखाई दे गई है एसके को। तो ये देख लो उसने बॉम्ब लगा दिए है कैबिनेट पे, कैबिनेट टूट चुकी है अब। ओके तो गाइस चलो मतलब फाइनली इस बेस की एक कैबिनेट तो टूट चुकी है, अब दो कैबिनेट हमें और ढूंढनी पड़ेगी बाहर की साइड में, ठीक है। और इसके अलावा फिर अलग से अगर कोई कैबिनेट होगी तो वो अलग बात है, वो फिर बाद में देखा जाएगा, लेकिन अभी दो कैबिनेट और तोड़नी है। और अभी हमारे जो टीममेट है वो यहाँ पे सारी की सारी लूट उठा रहे हैं ताकि लूट डीस्पॉन ना हो, ठीक है। फिर उसके बाद में हम लोग बाहर की टीसी ढूंढेंगे, क्योंकि यार पहले ये लूट भी उठाना ज़रूरी है, नहीं तो ये गायब हो जाएगी। तो एसके ने जब बॉम्ब लगाए थे और मैं किल हो गया था, वहाँ की जो लूट है वो मतलब हमारे टीममेट ने उठा ली है, मैंने पूछ लिया है, क्योंकि यार मेरे पास में अच्छी खासी बढ़िया लूट थी, मतलब स्टील भी थी मेरे पास में उस टाइम बैग में, और मेरे पास में जीपी भी था और सी फोर भी मिले थे मुझे, तो इसलिए मतलब यार वो इम्पोर्टेंट लूट थी, तो वो सारी की सारी मिल गई है अब। तो यहाँ पे जितनी भी काम काम की लूट थी वो सारी की सारी हमने ले ली है। वैसे हमारे टीममेट लगातार चक्कर लगा रहे थे, मतलब यहाँ से लूट ले रहे थे और हमारा जो टावर है वहाँ पे बॉक्स लगा के और लूट रखते जा रहे थे, तो काफ़ी लूट वहाँ पे जा चुकी है। तो इसके बाद में हमने सोचा कि यार काम की लूट ले लिए, अब बाहर की टीसी निकालते हैं। तो पहली टीसी यहाँ पे मिल चुकी है गाइस, आप लोग देख सकते हो। पहली नहीं मतलब ये दूसरी टीसी है यार इस बेस की, तो इसको तोड़ते हैं पहले तो। ओके ये कैबिनेट टूट चुकी है, यहाँ पे अभी तक सिंपल ऑयल पंप लगा हुआ है, अब टूट के गिरेगा ये। चलो तो यार गाइस ये लूट मैं उठा लेता हूँ। अब हमें एक और कैबिनेट ढूंढनी पड़ेगी, वो है आयरन की वाल के अंदर, और उसको ढूंढना सबसे ज़्यादा मुश्किल है। तो यार दोस्तों देख लो, मतलब स्टोन की वाल में जो कैबिनेट थी वो तो हमने तोड़ दी थी, लेकिन जो आयरन की वाल है इसके अंदर कैबिनेट कहाँ पे हो सकती थी ये बिल्कुल भी पता नहीं चल पा रहा था। तो इसलिए उसके बाद में हमने एक ट्रिक लगाई गाइस, वो है कैंप फायर लगाने की। तो अभी कैंप फायर से पता चल जाएगा कि किधर की साइड में कैबिनेट है, ठीक है। इसकी भी एक ट्रिक होती है गाइस पता करने की। ओके तो गाइस यहाँ से मैं कैंप फायर देख लो, उधर की साइड में एक लगा दिया था, वो लग चुकी है, और अब मैं इधर की साइड में आगे लगाता हुआ जाता हूँ। अब मैं देख लूँगा एक बार कहाँ पे लगती है कैंप फायर। इस जगह पे, इस एरिया में कैंप फायर नहीं लग रही है, और यहाँ पे इधर की साइड आने पर लग जाएगी शायद अब। आ, ये नहीं यार अभी तक, हाँ अब लगी है गाइस। अब आप लोग सोच रहे होंगे गाइस कि ये क्या है भाई यार, मतलब ये करने की क्या ज़रूरत थी और इससे क्या पता चला कि कैबिनेट कहाँ पे है। तो इससे मैं बताता हूँ आप सभी को, ये बहुत एक मतलब सीक्रेट ट्रिक है रेड की। मतलब जिधर की साइड में कैंप फायर नहीं लगती ना, उधर की साइड में समझ जाओ कि उस साइड के एरिया में कैबिनेट पास में है, ठीक है। तो उधर की साइड में कैंप फायर लग गई थी, मतलब उधर की साइड में कैबिनेट नहीं थी, तो हमने फिर उसके बाद इधर की साइड में रेड करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो एक वाल टूट चुकी है भाई साहब, मैं बच गया।
मैंने बताया था गाइस यहाँ पे मतलब कैंप फायर नहीं लगी कि एस के इधर की साइड की वाल तोड़। तो चलो यार गाइस डोर आ चुके हैं, मतलब कि कैबिनेट इसके अंदर है यार, मतलब हमारी ट्रिक सही थी। चलो तोड़ने देता हूँ इनको ये डोर, और जहाँ तक मुझे लग रहा है कि कैबिनेट मिल जाएगी यार। ये क्या है यार, ये देखो सी फोर लगा रहे भाई साहब। तो यहाँ पे फाइनली यार तीसरी जो कैबिनेट है गाइस वो भी मिल चुकी है। वैसे बहुत ही ज़्यादा मुश्किल आई कैबिनेट को ढूंढने में तीसरी वाली को, लेकिन अंत में हमने ट्रिक लगा के और ये कैबिनेट भी ढूंढ ली है। और अब मैं कैबिनेट लगा रहा हूँ तो अभी नहीं लग रही है, लेकिन ये क्यों नहीं लग रही है क्योंकि बेस काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और मतलब कैबिनेट रह गई, बेस फोर्स ये सारा सिस्टम आ जाता है, तो इसलिए बाहर से कैबिनेट लगा के धीरे धीरे बेस को तोड़ना पड़ता है यार गाइस। तो अभी बाहर से हम लोग कैबिनेट लगाए हैं और थोड़ा थोड़ा बेस तोड़ेंगे, ठीक है, एक साथ नहीं टूट सकता है ये। चलो तो बीच में से आयरन की वाल तो तोड़ दिए हमने पूरी की पूरी, और अब ये इधर की साइड की भी तोड़ते हैं। मतलब जहाँ जहाँ पे कैबिनेट का एरिया आता है ना वहाँ वहाँ से तोड़ सकते हैं बेस को। उसके बाद में दूसरी कैबिनेट लगाओ या फिर कैबिनेट को मूव करो एक जगह से दूसरी जगह। बड़े बेस इस तरह से टूटते हैं अब। चलो तो यार काफ़ी ज़्यादा स्टील से अपग्रेड था यार बेस। वैसे यार रेड कैसी भी हो गाइस, मतलब हमारे टीममेट के हिसाब से, एसके के हिसाब से रेड अच्छी थी, लेकिन मेरे हिसाब से मैं बोलूँगा यार सही नहीं थी ये रेड, क्योंकि एक तो हमारे काफ़ी ज़्यादा बॉम्ब है ना इस रेड में बर्बाद हुए हैं, मतलब बिना फालतू में भी सी फोर लगाए गए हैं जहाँ पे आयरन की वाल थी ना वहाँ पर भी बिना सोचे समझे, ठीक है। और दूसरी बात एक ये थी कि मैं गिर गया था बीच में तीन डोर के, तो वहाँ से मैं निकल नहीं पाया लगभग पंद्रह मिनट तक। और इस रेड में लगभग जहाँ पे आधा घंटा लगना चाहिए था वहाँ पे डेढ़ घंटा लग गया, तो इसलिए बहुत ही ज़्यादा टाइम ख़राब हुआ और बॉम्ब भी अंधाधुंध बर्बाद हुए हमारे, तो इसलिए ये रेड ज़्यादा फ़ायदे की तो नहीं रही है। तो बस यार गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो पे 400 लाइक का एम बोर्ड लगा रहा हूँ मैं, तो सभी भाई लोग लाइक दबा के कर दीजिए। और साथ ही साथ जितने भी भाई लोगों ने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से यार सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलेंगे एक और न्यू गेम प्ले में, तब तक के लिए गुड बाय।